रियालिटी शो बिग बॉस OTT 2 के घर में इन दिनों एलविश यादो चाहे हुए हैं एलविश यादो ने बात और वाइल्ड काट कंटेस्टेंट शो में एंच्री की है एलविश यादो की जबरदस लोग प्रियता है उनकी लोग प्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सल्मान को भी उनसे टकराना महेंगा पड़ा था एलविश को फटकार लगाने के बाद सोचल मीडिया पर सल्मान के फॉलोर्स की संख्या में गिरावट आ गई थी कई लोग जानना चाहते हैं कि आखिर एलविश यादो कौन है जिनके बिग बॉस में OTT2 में आते ही रियालिटी शो में नई जान डालने का काम क्या है लविश यादो का पूरा नाम लविश राव साहब यादो है वह एक फेमस यूटूबर है जिनके यूटूबर लगभग 11 मिलियन से अधिक सब्सक्राइबर्स हैं वहीं इंस्टग्राम पर लगभग 10 मिलियन फॉलवर्स हैं लविश यादो रोस्ट और फनी वीडियो बनाते हैं बिग बॉस OTT2 में आने से पहले एलविश यादो का अश्रीका भाट्या और यूटूबर अर्मान मलिक समेट कई पॉपुलर सेलवस को रोस्ट कर चुके हैं साल 2021 में एलविश को रोस्टिंग वीडियो की वज़े से पाकिस्तान से धंकिया भी मिल चुकी हैं इसका खुलासा एलविश यादो ने एक इंटर्व्यू में किया था एलविश यादो ने कहा कि मुझे पाकिस्तान से धंकी भरे कॉल्स और मेसिजिस आते हैं वे लोग मुझे धंकिया देते हैं आज भी मेरे पास उनके कई सारे इमेल्स पड़े हैं लगातार मिल रही धंकियों से मैं और मेरा परिवार खौफ में आ गया है हमेल अदाख समेत इंडिया के गई इलाकों से इलाकों में जाने का डर भी लगा है रहता है एलविश यादो ने पाकिस्तान और पाकिस्तानी मीडिया को जमकर रोस्ट किया था इसके बाद उन्हें ये धंकिया मिली थी बाद में उन्होंने ब्लॉग डिलीट कर दिया था फिलहाल एलविश यादो ने रोस करना बंग कर दिया है अब वो यूटूब पर डेली बेस्ट ब्लॉग डालते हैं उनके कई यूटूब चानल है